रामा मेडम, यह गतल नहीं है, यह तो यहां की एक प्रथा है गलत करने वालों के लिए, यह एक सजा है, हम तो यह भी नहीं जानते कि वह दोनों आय कहां से थे, दो लोग थे, दो लोग, देवी के सामने, उन्होंने इसकी बली चड़ा दी, अब लोग उन्हें रुका नहीं, हमारे इंमत नहीं हुई, उसकी आखों का तेज देख कर लग से ही हुआने, इन्हें ऐसा ही छोड़ देंगे, तो पता नहीं यह कितने लोगों को मारेंगे, इसमें कोई संदेदी, अभी तो कई शिकार होने हैं, काम पर नहीं जाओंगी, दादी, क्या हुआ, क्यों नहीं जाओगी, यह शोदा मा, कॉफी दोगी क्या मुझे, हाँ, देती हूँ, शक्कर अच्छे से डालना कॉफी में, कम नहीं होना चाहिए, हाँ, ठीक है, डाल दूँगी, बिकार की किताबी क्यों पढ़ती हो, अच्छी किताबे पढ़ा करो, अच्छी किताब कहां मिलती है दादी अब, वहां पे तो पूरानी किताबे है, अगर तुम्हें इंटरस्ट नहीं पढ़ने में, तो पढ़कर मैं सुना दूँगी, सुनोगी न, ठीक है, पिताजी ने मुझे बताया था, आप जब सर्वीस में थी, तो आपने ही किताबे लिखी थी, हाँ, ये वाली क्या, तो फिर य ये तो ज़रूर होगी, ये लिखी है क्या आपने, ये होगी, दादी, कौन से किताब है, तो अन्ध बिगीज, तुम्हारे अंदर जली आग को थोड़ा बर्दाश करो, वो अपने घाउ से अंदर ही अंदर तडप रहा है, अपने अंदर के अंधेरे को खत्म कर दो, अपने मन के गंदगी को निकाल फेको, तलवार की वार से बचकर तुम भूलों से जखमी मत होन समुंदर के लेरों से बचकर तुम अपने दुख दर्द के आंसों में मद दूजाएं जिस पल का तुम इंतजार कर रहे थे, वा गया निकलो लेया, मैं पढ़ती हूँ रह्म बुरे लोगों के लिए नहीं, शमा मुर्खों के लिए नहीं तुम प्रलय के लिए बनाए हुए हधियार हो, शिकारी के नजर में तुम एक खुफाद जानवर हो, कसाय के हाथ का छूरा बनो, सीना चीदे वाला दहार बनो, मृत्यू का साधन बनो, दुष्टों के लिए मौत ही आखरी फैसला है ये लिजे दादी, पढ़के सुनाईए दादी, इसे स्टोरी का नाम क्या है? पादी, वारिह को, ये आपने दियू पादी, दुष्टों के लिए के लिए, ये लिए! रुखो, महां देखो, रुचाँ! कर दो कर दो कर दो हुआ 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 इस तरह गली-गली नाच के कब तक जिन्दकी का गुजार करेगी तु मेरे साथ आजा तुझे रानी बना के रखूंगा भाई हमें जाने तो इससे पहले कि मेरा आदमी तुम सबको गाड़ी में डाल दे तू मेरी बात मान जा चल सबको अंदर कर कितने आदमी हैं चार लोग हैं घ्यान रखना अगली बार जादा लोग चाहिए यह लिए नमस पा होता है यह तुम्हारा बश्च है कि तुम्हारा बश्च अगया है तुम तो मेरी मा के पाचले जाने वाले थे यहां क्यों लाए हो सुनों तुम्हें गोजबरा ही रसम के लिए ले जा रहें जूआ बाई इसको काम पर रग लो और मुझे खुछ पहिए मुझे पैसे दे में जाओं गाड़ी में बैठाज़े नहीं नहीं जाओंगे मुझे मजदूरी की काम पर मत बेज़े ए बेवड़े किसी को जबरदस्ती मजदूरी करवाना यह हमारे सिद्धान्त के खिलाफ है तुझे अगर पैसे चाहिए तो पहले अपनी पत्नी को मना तुम माने के कि नह क्या करते हो वो गिरी सहब के अन्याय को रोकने के लिए कोई भी सामने नहीं आया अरे तुम मत गलत समझना मैं तो अपने गाउं के मर्दों के बारे में बोल रही हूं तुम तो बाहर गाउं से आये हो मैं तुम्हें ऐसा नहीं बोल सकती तो मुझे गलत मत समझना पता नह के लिए बिल्डिंग के काम के लिए बोल कर लोगों से गलत काम करवाया उसने उसकी नियत ही गलत है कि वो दो चार भुल्डे अपने पास रखता है और फिर पांच पैसे दस पैसे के लिए इंसानों को खरीद कर उसे दूसरी किसी जगह पर बेच देता है और इस तरह उसने बहुत सारे पैसे कमाई आज वो ऐशो आराम से रहता है यहां तक कि उसने कानून को भी खड़िया है और अभी तक वो राजा बनकर आजादी से गलियों में इदर उदर घूमता फिरता रहता है यह लिंगी जाओ मेरी बहादूरी के उपर एक मस्त गाना का भाई हमें छोड़ दो हम भगवान के बच्चे हैं और हमें इंसानों के बारे में इस तरह गाना नहीं गाना चाहिए हमारी कुल देवी नाराज हो जाएगी विंती करते हूं भाई हमें जाने दीजिए है मने तुझे लात मारा हुआ है पाफ कर देवाई है तुम्हारे दीट में नहीं हाँ तुम्हारे चोड़ दीजिए अ Feld चैंने जाने झींट है इस अपनी जानको हदेली पर रककर दूसरे जान को पैदा करने की ताखत सिर्फ और अरत में होते अगर आरत नहीं होती तो इस दुनिया में कोई भी नहीं होता तुम्हें पता ही होगा ये जो तुम दुनिया में मर्द बनके घूम रहे हो उसकी वज़ा भी एक और तुम अपनी ताकत इनको दिखाते हो ये और ते शांत रहती है इसलिए नहीं कि वो कमजोर है कोई और अग कि आजा अगर नहीं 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 मैंद थोड़ देजिए मैंद मर जाएगा मैंद मिदम क्या कर रहे हैं मैंद मर जाएगा ये जान की कीमत नहीं समझते हैं ये लोग मजदूरी पर भेजने वाले लोगों को मारू नहीं तो क्या करूं आप मारना ही चाहती है तो उस गिरी को मारिये मैडम प्लीज मेरी बात मानिये मैडम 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 हम लोगों के यह पुछने से पहले इन सब लोगों को उसने मारा है मैडम उसने मारा है कौन हो तुम लोग नाम क्या है तुम्हारा कानक ये कौन है कौन है या आदमी जो किसी से बात ही नहीं करता भेड़ से आए बाहर हाती के समान है ये इसके अंदर पागलपन ज्यादा है और खुशा भी ज्यादा है ये मेरे पीता है वेड़ा इसमें क्या है ये किसलिए रखी हो तुम्हें तक्लीफ देने वालों को मारने के लिए अगर तुम्हें कोई तक्लीफ दे जरा भी ना सोचो और हात में जो भी आए उसे उठा कर मार दो ये ये पीड़ाची हुआ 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 जाना है भाई मुझे उस पिपल के पेड के पास छोड़ दो आओ बेटो कर दो भाई में अच्छ ग्याराई յां में अजया कर दोण तढहराई हुआ ह् जट्ष्मार मुझे बचाओ बुझे पर अब जया हुआ हुआ है अब मुझे बचाओ परहाई और घालू की इसे, खोरदा मुझे, खोरू एए मैं नहीं चाडू की इसे यह बादन होगह है क्या सब्सक्राइब सर लाइट चली गई है आने में थोड़ा टाइम लग सकता है अरे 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 सर सामने पान की दुकान में आग लगे यह सर वहां क्या हुआ जा कर देख ठीक है सर यह चलो चलो हुआ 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 है तू कौन है क्या चाहिए तुझे लगता है तू गलत जग्या गई बोलना क्या चाहिए तुझे तुझे मैं चाहिए हूँ तू अकेली ही आई है अर भा देव्केलमो कनकुल वह अ आई झाह यह हुआ अ तू तू दू अ मर गया, मर गया ये कर दो कर दो मर गया कर दो तो कर दो झाल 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 आप आप दिमा तो लाए पित्वी प्राइब तुम दोनों ने रुद्रा को मारा है, गाव में यही चर्चा चल रही है. बहुत बेरहमे सकतले किया है, मेडम. किस नहीं किया? लड़की. लड़की? साथ में वो भी था. कौन था उसके साथ? वो तिखने में शेर, शेर, शेर की तरह था. आग भंकिया हुआ था. उसके चेहरे पर एक अजीब सा गुस्ता था. उन दोने इसको मारा. वेदा. कनक. आप इतना यकीन सा कैसे कह सकती है, मेडम? इस पत्थर को हथियार बनने से पहले, मैं इससे परिचीत हो चुकी हूँ. जरा भी मत सोचो, तुम हिम्मत करके जाओ. दोनों इस गाओं से बाहर नहीं जाने चाहिए. इस गाओं में तुम दोनों का काम हो गया. अगना शिर्ली. तुम लोग जा सकते हो. गिर्जा मेडम? नमस्ते मेडम. रमा मेडम, गिर्जा मेडम आई है. कौन? लॉयर गिर्जा, आज तक एक भी केस नहीं हा रही है मेडम. थैंक यू फॉर इंट्रोडक्शन. मैंने हार के ही जीत हासिल की है. कुछ साल पहले तक मैं हार के ही परिवार चला रही थी. उसी कफल है कि आज जीत मेरे घर के बाहर इंतजार करती है. मेडम दर असल बात यह थी. ठीक है मेडम. अंदर लेटा हुआ आदमी क्या कह रहा है रमा? सारे सवालों का जवाब मिलना चाहिए. यह जिसने भी किया है मैं उसे नहीं छोड़ूँगी. पुलिस क्या होती है मैं बताऊंगी. पुलिस टेशन में घुसके मारने वाले के बारे में तुम्हें अच्छे से पता होना चाहिए रमा. जानती हूँ. आप उन्हें जानती हैं इसलिए यहां आई हैं यह भी मैं अच्छी तरह से जानती हूँ. VEDA, HE is my client. Sorry, he was my client. But now, The Hunt has begun. और अब उसे रोका नहीं जा सकता. शांती एक भ्राह्म है. हिंसा ही हकीकत है. और अब जो हो रहा है, वो इश्वर भी नहीं पिखाए है नहीं बदल सकते हैं क्योंकि इस वक्त इस यूद की जरूरत है इसलिए वक्त भी इस यूद का साब दे रहा है कि वेदा है कि वो बिल्कुल नहीं डरता और माफ भी नहीं करता कि अरे रुको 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 ये तो वीरा है ना ये मंदिर की चाभी लेकर क्यों जा रहा है कि चाभी तो पुजारिक पास होनी चाहिए इसके पास कैसे आई ये ये चलो ये चलो ये चलो हुआ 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 कि पुआ है कि अवद हम ई पुआ है आड़ हाईं मेरा मैं तुम्हारी तारीफ करता हूं हम गांवावलों को तुम जैसा ही लीडर चाहिए अब तुम ही बताओ हम लोग इसके साथ क्या करें कुछ नहीं इसका सर मुड़वा के मूख आला करके गधे पर बैठा कर पूरा गाउ घुमाना चाहिए आप कैसी बात करते हो इसकी उनों हाथ मिटकार दिना चाहिए तो वो तू है जो ग्धाओं के आसपास चोरी करता रहा अब पकड़ाया हाथ लगाता है क्या बे क्या एक चोर को तो तुम पकड़ नहीं पाए और बे मतलब सारा इल्जाम गाउवालों पर लगा दिया बहुत ही घटिया इंसान हो तुम भाई ये लोगों को कोई फरक नहीं पड़ता और तो बच्चा हो या बुड़ा हो ये लोगों के हाथ में पावर है इसलिए ये लोग कुछ ज्यादा ह मांग नहीं पड़ेगी चल मांग सर माफी मांग लीजिये आप इनके बारे में नहीं जानते जिन्दा रहेंगे तो फिर देखेंगे अच्छा ठीक है माफ कर दे ये बेवकूब समझता है क्या हाथ जोड सर जुका माफी मांग जैसा कहरा कीजिये मुझसे गलती हो गए मुझे माफ कीजिये निकाल अब ही तुम्हारा टाइम अच्छा था तुम बच गए अपनी पत्नी से आरती उताने के लिए बोला क्यों भाई हो का चुछा इस जने की भरवा कर दिया शादी के दिन ही दूल्य को पुलिस से पकड़वा दिया शादी के दिना भ़ाद घॉज हो घゃोंगे जात्यनाश होगा अरे ऐसे क्यों चिला रही हो घल्पी किया तो सजा भुगते गाही ना उन्नेक लड़की की जिन्दगी नरग बना दी है इस औरत का श्राब हम लोगों को ले डूबेगा वेदा अगर ऐसा ही चलता रहा तो मुझे नहीं लगता कि तुम्हारी शादी होगी अगरा तुम्हारी शादी शादी होगी अरे शंकरी शंकरी वो देखो आखो आखो अचुप्रा अरे अरे इसकी हिम्मत है यह तो बहुत अच्छा हुआ अरे अरे बात में तुम बोलो ऐसे लोगों की पत्मी विद्वा बनती हैं अगर उसकी शादी उस बीरा से हो जाती तो इसकी जिन्दगी खराब हो जाती पेदा ये तो हमारी पक्ष में बात कर रहा है पेदा क्या नहीं कर सकता ये खेतों में भरकूर महनत करता है हर साल दस एकड़ जमीन में जास्मनों गाता है उसमें कितनी महनत लगती है उसकी चिं क्थ बोलो करा क्या मेरे बेटी को ख्याल रखपाऊगे हां ख्याल सक्वाथ कोरुफ ख्याल रखओंगा मेरे ता मन कर रहा है कि इस बुडिया का क्लेज काठ ड़्ट मैं मेरे वेदा में क्या कमी है बता वो क्या है कि जब थोड़ा सा गुस्सा होता है या डर जाता है तो थोड़ा तो उतला हो जाता है और ऐसी कोई कमी नहीं है वेदा में हाँ बता देती है तो हो गया वहकला हो या गुंगा अब कुछ नहीं हो सकता तुमको शादी सुईकार है मेरी फूटी किसमा सुईकार है आप ध्यान से सुनो जो मैं कह रहा हूं समझाए हमारे गाम में आना होगा और हमारी प्रमपरा के अनुसार रीती रिवाज पूरी करके लड़की को ले ज क्यों उल्टा उल्टा बात कर रहा है बात बतादा या मिठाई खाने में तो बड़ी स्वादिश्ट होती है तो इसका मतलब क्या हम लोग हलवाई के नोकरी कर ले एक दिन मिठाई की खुश्बू सभी तुम्हें उल्टी होने लगेगी अगर मिठाई इतनी अच्छी लग कर या मं दामाइग का स्वाकत है अरे कितनी भीड आ है स्वाकत है वेला हमारे आने का यह लोग इतना अच्छा अश्वालबत कर रहे हैं क्या हो गिया गाव का इतना जाना लड़का होकर और साथ में और सिर्फ दो-चार यह ढूरह रहा है네요 काका हम 4 यह पूरा गाउं के पराबर है ओ अगर तुम चारों मर गए तो पूरा गाउं मर जाएगा क्या मैं जिन्दा देदा चाहती हूं अकेले मुझे डर लगेगा ठीक है यहीं रूको इतजार करते करते पेट में भूके सारे कीडे भी मर गये चलो अब जल्दी करो खाना खालो आके वेदा चलो यहां से जलो ना शंकरी क्यों वेदा बुझे भरोसा नहीं है इन पर कई जहर मीला दिया हो तो कुमे कीड़े पड़े तुम्हारे राम नाम के बजाए शयतानी दिमाग चला रही हो घर आए मैमानों को जहर देना हमारी परपरा नहीं है इस भी मैं तुम पर भरोसा नहीं करूंगी गंदे दिमाग में सिर्फ गंदगी ही होती है हमारे घर के लोग भी यही खाना खा रहे ह जो तुम लोग खा रहे हो क्या वो इंसान नहीं है चुपचाप खाना खाओ थूस ना बेकार में हमारा नाम क्यों खराब कर रही हो खाओ ना चुपचाप मैं नहीं खाऊंगी भले ही मैं भूकी रह जाओ लेकिन इन लोगों पर भरोसा नहीं करूंगी खाये की नहीं तो इसलिए खिलाया क्योंकि हमारे हार इवाज हैं लेकिन रात में अपना काम ठीक से करना समझ गए दमाज जी अरे वहां अब मेरा वेदा सुहाग रात बनाएगा अब एक वीर सैनी की तरह जागा जंग जीत कर आओ बेटा यह कोई जंग से कम थोड़ी ना है अपनी पतनी प पर भेजने के तयारी कर रही हो हमारे प्यारे मौसुम वेदा को लेकिन एक बात है पतनी के सामने जाकर तोतला ना मत अपने पुरुशार्थ को कायम रखना जो चोड़ा गर के जो पीर पुरुश की तरह आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो कहां कहां है मेरी रानी कि यहां हो अच्छा शर्मा रही हो अरे क्या हुआ कि पुश्पा ऐसे घूर क्यों रही हो मुझे तुम किस गाओ के राजा हो हां तुम मुझे इस्तमाल करके मुझसे खेलना चाहते हो मूर्ग अरे बाबरी खाति लो कल तो एक्दम गूंगी बनी बैठी थी आज कौन सा भूठ सवार हो गया मैं तुम्हें असानी से मिल गई तो तुम मेरे साथ सुहाग रात मनाने आया हो क्या पास में मत आना वहीं खड़ी लो दूर-दूर से बात करो मुझसे क्या कर लो गया चू क तुम्हारी पूजा करती हुँ मैं आजाओ क्यों डर गे क्या मैं डरता नहीं मैं वेदा हूं तो पसीना क्यों चूट रहे है खिड की बंद है इसलिए तो क्या सुहागरात मनाने आये हो नहीं तो फिर मैं तो तुम्हें देखने आया था देख लिया ना अब निकलो यहां से वेदा वेदा इतनी जल्दी आ गया अरे बहुत डरी हुई है वो मुझे देखते ही जोर-जोर से रोने लगी बाभी रोई और तुझे पसीना आ रहा है इसलिए पसीना आ गया और तुम्हाराने लग गया तुक इतना बड़ा शूर वीर है वो सम्मेने खिडकी से देख लिया तुम्हारी वीरता को तुम लोगों ने भी देखा संकरी संकरी वह लड़की नहीं है भूत की अम्मा है महिष्टासूर की बहन है अगर मैं साबधान नहीं रहता तो गला कड़ जाता मेरा मर्दों को ना इस तरह नहीं घबराना चाहिए शान्त हो जा शान्त हो जा अरे कैसे शान्त रहो अगर ये बात काउवालों को पता चल गई तो क्या इस्जत रह जाएगी मेरी हम लोग बोले तब जाकर पता चलेगा तुम लोग भी उपर वाले प्रेट को पसीने शुड़ गे तुमारे कैसे करणी राच चलते हैं रुक इतनी जल्ली कैसे पता चलाब जी तुना रात को पसीने पसीने हो गए थे चुपकर यार रहे कितने कमीने हो संकरी देर तो कि आजाओ बेगी वेदा भावी आ रही है चलो पुछ का जरा इसके नखरे तो देखो लोगों के सामने किते वोडी बन रही है बच्पंस यही मेहनत मजदूरी करके कश्ट उठाके हमारे घर को चला रही थी अब इसका तुम खयाल रखना हमें पूरी उम्मीद है कि तुम इ इस नौटंग की वाज बुढ़िया को तो मैं जियर नहीं पारी मन करें घरा धबादू अरे हो अख्ला मेरी बेटी जरा अंदर चलो की हूं बेटा अंदर चलो बताती हूं मैं कल से देख रही हूं कि तुम सब के सामने हकला हकला बोलके मजाग उडाती हो इसके बाद अगर मेरे पते का मजाग उडाया ना तो समझ लेना तुम्हारा पती है मेरे से शादी करने के बाद वह हकला हो या टकला हो पर वही मेरा पती है हम दोनों चार दीवारी के अंदर चाहे दिट्टा लड़े लेकिन हम पती पतनी के बीच अगर कोई टांग चलो अब निकलो यहां से निकलो अगर वेदा जो भी कहो तेरी पतनी ने उस बुड़िया का बहुत अच्छा सबक सिखा दिया प्यारे दामाजी पोधी का अच्छे से ख्याल रखेंगे जरूर रखेंगे जरूर रखेंगे अगर जल्दी चलो जल्दी चलो नहीं तो बस कर जाएगी तो अधां जया लोगों की उंगलियां की मेरे तिया तुम ने पूरा का पूरा टब भाई उठा लिया है बड़े खिलाडी आप इतने सारे लोग बीच अड़क पर क्या कर रहे हैं यह क्या वेदा हम में से किसी को बताए बिना ही शादी कर ली क्या हम तुम्हारे अपने नहीं है वह अचानक ही शादी हो गई ना भाई पहले आप सीट में बैठ जाए फिर बात कीजिए तुम मेरा मुझ क्या देख रहा हो बस से नीचे उत्रो यह सबलब क्यों उत्रेंगे वेदा की शादी के तोफे हैं वह बनाओ वह एकदम चांची खूबसूरा तुम्हारी पत्नी बहुती सुंदर है नज़र न लगे उसे तो मेरा वेदा भी कुछ कम है क्या सब की मदद करने वाला प्यार निचावर करने वाला बिल्कुल श्री राम चंदर जी जैसे तो क्या मैं तुम्हें सुर्प नखा दिख रही हूं वाँ अब की पुरानी वाली भी यहां है क्या वेदा भाई अरे चुपजा मेरे जैसी चोड़कर तुम इसको पसंद कर लिये यही पसंद है तुम्हारी तुझे काम नहीं है क्या क्यों जले पर नमक छिड़क रही हो सुनिया भाई बहुत से लोग आएंगी जाएंगे तुझ भी बोलेंगे लेकिन वेरा भाई बहुत अच्छा आद्नी है उसके अंदर कोई भ इस सब कोईता और कटारी चुपा के रख दी है मेरी जो बाई याँक है ना आज बड़क रही है संकरी किसी और दिन करते हैं तुम मर्द नहीं है क्या तो जाके दिखाना क्या अपनी वीरता और उसने कुछ कर दिया तो तो तू उसमें हावी हो जाना एक काम करो ना तुम भी मेरे साथ अंदर चलो ना क्या मैं कबाब में जान है और अगर इस जंग को प्यार से जीत लिया तो सारी जिंदेगी वो तुछ से प्यार करेंगी अंदर कैसे जाएगा सीना चोड़ा कर बड़ी शान से जाना जाता हूं जाता हूं मेरा वेदा जंग जितने जा रहा है जो भी होगा आज मैं देख लेगा संकरी मुझे और जीना है बेटा मैं इती जल्दी नहीं बारूँ कि तू देख लेए संकरी पर रूप मैं भी आ रहा हूं संकरी मेरी बात तो सुनो बाहर ही सोना पड़ेगा क्या मेरा वेदा शादी करके आया है मेरी बखू बहुत ही सुन्दर है सामनी और सलोनी है मेरा मेरा वेदा शादी करके आया है मुष्वा रात को सब कुछ ठीक था ना मेरा ने बहुत प्यार किया ना तो यह तो यह देखने आई कि मैं जिन्दा हूं या मर गया नहीं है यह बात नहीं है वेटा तुम्हारी पत्नीना बहुत होशी आ रहे हैं मुझे लगता है बहुत अच्छे से ग्रिहस्ति समाल लेगी क्यों वीरों के वी नीध अच्छी आहीं लग रहा है नहीं वहीं वह थे नागफनी बन जाती है क्या करों मेरी समझ में नहीं आतो तो प्यार प्लों कि आसमान से बर से तु क्यों नहीं कुछ करता है प्यार की बरसात होगी पती जब पत्नी से हार जाता है ना तो उसे बहुत खुशी मिलती है ऐसा है क्या यार जा रही है कि अगर कि अगर कि यह कहानी एक गाउं की है चामुंडी देवी महिसासूर का वद्ध करने के बाद अपने रुद्र रूप को शांद करने के लिए यहीं पर बैठके तपस्या की उस समय शिरली नाम की आदिवासी लड़की माता जी की सेवा करती थी शिरली की भक्ति को देखकर और उसकी विंती को सुईकार करके चामुंडी माता गाउं में ही रह गई उसके बास से वो गाउं शिरल करते हैं मुखिया की आठ साल की लड़की है जो दिमाग से कमजोर है उस गाउं में देवी की वज़ा से कोई चोरी और लूट मान नहीं कर सकता है काउव और गाउं के अगल बगल में कोई भी गल्ती हुई तो कोई भी पुलिस टेशन नहीं जाता है अगर किसी ने भी गल् में खड़ा करके कपूर जला के देवी से विंती करते हैं मैं एक दिन का उपास तुम्हारे लिए अरपड करता हूं अगर इसकी गल्ती सही है तो यह जलता हुआ कपूर भुज जाए अगर यह कपूर पूरा जल गया तो इसने कोई भी गल्ती नहीं किया यह आप सब लोग और अगर कपूर आधे में बुझ गया तो खतनाग सजा देते हैं मौत की सजा यहां पर किसी भी गल्ती की सजा माफ नहीं किया जाता है अब हमारा शिकार शिली गामे देवी की पूजा करने वाला नंजप्पा है भाग गया बिटिया अगर बिल्ली को दूद दे दिया हो तो जाओ और जाकर सो जाओ अहां अहां लो पी लो हाँ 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 दूसरी बिल्ली कि अजब है हमका बाग्या यकांन करन को अंदर गई है वो तो अंदर नहीं आ से थे बाग्या है क्या नहीं पृथा नहीं जाओ चैबिल्ली के साथ अभ लएकिक भी रहितote कर देखो अहाँ देखता हूं बाग गए बिटिया तुम कहा हो बाग गए बिटी यहाँ आई थी क्या नहीं तो यहाँ नहीं आई की कि यहां अइल बाग गपया बैटी बागया बाटी घ्लो मेटी अचलो बागया यहां जल्दी आजाओ तरद भांटिया यहां यहां आंदू सांदी कि हम्लोग और इंटी कुछ उप्लाटं और निसम्न करना कि पुजा करता हूं मैं इस चोड़ी सी बच्ची को आथ कैसे लगा सकता हूं मैं नीच हूं क्या तुम क्या कर रहे से मैंने अपी आखों से देगा आफ फिकर मत कीजिए हम इसके बात पर भरोसा नहीं करते हम आपको जानते हैं पुजारीशी ऐसा नहीं कर सकते यह हमारे पास बंद करो माधवी आखिर में जुट क्यों बोलेगा यह क्या कहना चाहता है सुनो तो सही भाग्या के पैदा होते हैं इसके माबाप से ज्यादा ख्याल रखा है क्या तुम मैंने गलत किया है यह सोचके शक कर रहे हो हमें आप पर कोई सक नहीं है पर यह लड़की रात है या नहीं इसका अभी चाहड़ कीजिए चलिए ऐस को जारे जी इसका फैसला हम सुबा करेंगे यह लड़की को लेका चलो जो मुझे इल्जाम लगाया है तो उसे साफ से में देवी माता की पूजा कैसे कर सकता हूं अगर मैंने कोई गल्ती की है तो उसकी सजा मुझे द अगर सच में गलत किया है तो मा इसका भी इसी वक्त न्याए करिये चलाओ कफूर कि इतने सालों से मैंने तेरी सच्चे मन से पूजा की और बदले में मुझे क्या मिला तुम्हारे द्वारा दिया गया दोखा तुम जूटी हो तुम्हारी महीमा भी जूटी है तुम माता की महीमा को जूट बोल रहा है बेमान कहीं का हम तो तुझे पकवान समझते ते तू तो शैतान निकला मरेगा सब इसे पत्थर से मार के मार डालो जुक जा, जुक जा मैने का, बस करो इस पापवी को डेवी जी के सामने ही जला के राख कर दो कर दोब बसकत हो जब हुआगे हैं कर दोर दोरी झालिए कर दोरी जाम हुआ 먹 को एड़ी जला हुआ पाथ कर दोर तोर्म वेदा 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 है मुझे माफ करतो वेदा अगर तुझे घर में मारेंगे तो वो खतल कहलाएगा लेकिन जिन गाउवालों ने तुम्हे भगवान समझा उनके सामने पहले तुम्हारा राज खोलूगा उसके बाद इस देवी के सामने तेरी पली चड़ाऊँगा फिर ये खतल नहीं कहलाएगा संगहा झाट झाट का पामरा तो आट कि अ कि रहाएदगा उस already झाट यह यह दाए रमा मेंडम यह कटल नहीं है यह तो यहां की प्रथा है गलत करने वालों के लिए यह एक सजा है प्रसाथ को यह बीने जानता कि वह दोनुन आय कहां से थे दो लोग थे वह दो लोग डेवी के सामने उन्होंने इसकी बली चड़ा दी आप लोगों ने हैं रोका नहीं ह हमारे इम्मत नहीं हुए उसकी आखों का तेज देखकर लगा बाता हमारे सामने ही है और इसे मारने का आदेश माता नहीं दिया और ये सब कुछ देवी की मर्जी से ही गुआ है कि इसमें कोई संदेदी अभी तो कई शिकार होने है वार झाल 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 जल आजा, जल्दी कर चेटा सुकन्या, आखिर यह नई लड़की कौन है मैंने तो इसे पहले कभी नहीं देखा अरे यह तो जगा जगा उनने वाली तितली है एक जगा ठेर कर जिन्दीगी बसर करना इसके बसका नहीं क्या दोगी क्या क्या डादा, देखके यह अपनी चाद को पूरी करोगे क्या शक्कर सुन्गने से स्वात का पता नहीं चलता चलोगी क्या शम्षान जाना है क्या दादा दादा कौन है अच्छा बोलो छोग्रे तू अपनी कीमत बता पचास रुपईयां पचास रुपई तो बहुत होते हैं पर मुझे नहीं खरीद सकते नहीं चाहिए अथे जाओ नाशा के काय काही दूद निकालते रहूं यह तो वह करे कमालकी के इसके लिए इतने तो चलेंगे चला मैं पचास रुपई देता हूं सो रुपया दो सो रुपय? मुझे कोई 20 रुपय भी नहीं देता और ये सो रुपय मांग रही है सो रुपय तो बहुत साधा हो जाते है तो रोका किसने है, जाओ ना पहले तो पचास ही मांगे थे मेरा बत है, मेरी मर्दी है ये गलत बात है सही कहा, इसलिए तो मैं सड़क पे हूँ अगर मैं इतनी अच्छी होती तो शादी करके घर बसाली होती अरे जान अरे बुठे, चल निकले सुझा, मेरे पचास रुपय बाचले चल चल जैसा तो में मांगा सो रुपय मैं देता हूँ चलोगी क्या? नहीं चलोगी मुझे पहले से पता था हम तुझे पचास रुपय और देंगे हमारे साथ चलेगी मैं नहीं चलोगी अरे ऐसा क्यों शाहिक कुछ भी हो जाए मैं दो मर्दों के साथ एक साथ नहीं सोने वाली हूँ तेरे को मालूम है मैं कौन हूँ क्या खड़े खड़े देख रहा है वहाँ चलोगी बाप को बोलना मैंने याद किया मेरा बाप भी यहाहा आता था ओके घमे बने और्मारी हे लाप मिज़ेशी और भी bu chưa भी या खरिषyu सकत्राख हा değer एए! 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 पुचने जानो तुम निखलो एए! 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 पपलिक प्रोसेक्यूटर गिर्जा के लाग कोशिश करने के बावजूद भी बीरा का दोश नहीं थाबित कर पाए क्यूंकि लॉयर गुनेशेकर जीनियस था सच को जूट साबित करने में गुनेशेकर ने ये साबित कर दिया कि वेदा ने पुश्पा के लिए उसे फसाया है वकील ने ये भी कहा कि आपसे रंजश की वज़़ा से वेदा ने बीरा को शादी के दिन फसाया इस दलील को मतने नज़र रखते हुए बीरा को बाईज़त बरी किया नहीं इसमें इंस्पेक्टर का भी हाथ है वेदा एफाईयर लेखते वक्त उसने कुछ भी ध्यान नहीं दिया इसलिए वो आसानी से चुछ दें अब तो दो खुश है ना मेरी बात अभी हम लोग कोट में है अरे पुश्पा तुम्हें गज्रा बहुत पसंद है क्या तो अपने पती को बोल दो वो लाकर तुम्हारे जुडे में लगा देगा ए पुश्पा चल घर चल मैं नहीं आउंगी मैं तेरा मामा हूं सिर्फ रिष्टा होने से कोई फैदा ने जिम्मेदारी होना भी जरूरी है और इस जिम्मेदारी का तुम्हें जरा भी एहसास होता तो तुम शादी करीन चोरी ना करते मेरी मा से तुमने वादा किया था कि मैं तुम्हारी बेटी का अपनी जान से भी जादा खयाल रखूंगा लेकिन वादा निभाया क्या अब चल तुम मेरे साथ मंदिर में शादी करेंगे एक लड़की जीवन में सिर्फ एक ही बार दुलहन बनती है और जब एक बार शाद हमेशाद दुख ही रहेगी तु समझे ना तुम और कितना श्राप दोगे पुश्पा तुम दुबार यहां मताना मेरा पती खतरनाख है संकरी बीड़ी दो कि इस वक्त कहां चली गई है मेरे साथ नहीं रहना है कहीं यह सोचकर माईके तो नहीं चली गई अब भला मैं उसे कैसे डोंड़ू को एग कौन है उस जगह पर मेरे खेत में आग क्यों जला रहे हो आप भी रुक आता हूँ मैं मुल्गी पक रही है साथ में दार हो पुश्पा चुरी क्या-क्या आजा मेरा प्यारा पत्री तुत अना जेजा आजा क्या पुश्पा तुम बेना बदा यहां चलिया ही पीएगा तुम लुग है नए प्रऊतर है। यह तुम्हारा पती हुं एक तुम अधा यह मादा है मेरे शादी तो बच्पन में ही वीर के साथ तैय करती गई थी ये बात आभी किसलिए कर रही हो पुश्पा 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 मैं तुझे इतना डाटा सब कुछ बूला लें तुमने मुझे क्यों कुछ नहीं बूला अच्छा तुम मेरे पती हो तुम्हें बोलना जाए था कि मैं तुम्हें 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 नहीं मारा मुझे ये गलत है पुश्पा औरत को ऐसे मारा नहीं जाता है वो कोई मरदान की थोड़ी ना है अरे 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 शांत रहो तुम कितने अच्छे जान हो तुम अपने दिल पर हाथ रखके बोलो कि तुम्हें कभी मुझे पर गुश्य नहीं आया नहीं पुश्पा तुम सच में खारा सोना हूँ नहीं खराब हूँ छोड़ो ना ये सब पुश्पा कि इदर आओ मैं तारुफ ही के पकपक कर रहे हूं यह समझ रहे हूं क्या नहीं पुश्पा बहुत दिनों से मैं कुछ बताना चाहती थी सुनों तुम बहुत अच्छे इंसान हो और अच्छे दिलवाले भी हो कशिए नई किऊ मेरा खायार की कियोहां मुझसे प्यार करते हूं तम क्यू अपनी जान मुझसे छड़कते हो्यों मुझे इतना चाहते हूं करें कर व폰 कुश्पा कर जोड़ से जुन पर मुख़ए कर के तो दिना पिये तो ये घुस्ते में रहती है लेकिन पी के बड़ा प्यार करती है पाता नहीं उपर वाला क्या कर रहा है क्या हुआ पुश्पा क्या हुआ पुला रही हो अरे रहे लगता है अब इसका दिमाग ठीक से काम करने लगा किसी को बुलाता हूँ ये संकरी छोड़ो जो होगा देखा जाएंगे तो नहीं क्या लगता है कि तो में से बच जाओगे तुम्हें ने अपनी जान के डर की वज़े से मज़ूरों को छोड़ दिया तुम्हारी शुतनी की धुमत कैसे हुई भाई वो यंगल में आग की तरह आया और उसे समझ ला दिया उसके एक दाहर से हमारे सारे आग में भागने लगे पाता है ना गिरी के आदमे कैसे होने चाहिए तो म किसी मामूली आदमी के यहां काम नहीं करते हैं अगर कोई तुम्हारे रास्ते में उसे वहीं हत्म करते ह होगी का तो मोने क्या दूराया हुआ किया हुआ हुआ होगे साराध की जंगल की हर्ग कि दुत में हरेख ए कि अ हरे कौन है वो यह लोग हमसे बचकर भाग गए थे हमारे अपनी बहुत ही तकलीफ उठाकर इन लोगों को ढूड़ कर लाए हैं मैंने इनको तुम्हारे हवाले किया अब तुम मुझे पैसे दो केले अमारे लिए और लोग लाते रहें अंदर चलो यह गाड़ी सीधे बड़े साहब के पास जाएगी अब तुम्हारे पास सिर्फ एक मौका है याद रखना कोई गल्ती नहीं होनी चाहिए कौन है वो सर्वशक्तिमान शिवशंकर सुनो कौन है यह लोग इसके बैठ जाओ अरे वो बड़े भाई इसको दियान से देखो इसको तो कोई जहरीला साप भी काटेगा न तो वो खुद मर जाएगा आप दोनों कुछ भी नहीं है इसके सामने चुप-चाप बैठिये सुनाई नहीं दिया कि अधा बहना तुम्हें बैठने के लिए बोला है उसने नारील काटने के लिए नहीं चली चली ये रण शंडी ये रण शंडी ये रण शंडी ये रण शंडी ड़द से शंडी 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 के लिए माहँ भाँ तो रहागा ये इस शंडी चली ये रण शंडी ये चली चली ये रण शंडी अबत्टार कि अा अबत्टार कि अ में अबत्टार अखलों कर वाद़ हैं कर दो कर दो कि वह थाद बात कर दोगा वाद़ हैं दोई पिल देन से प्री applies कि यह इप हैं आप मोट दें ने प्री हैं जुफ लोब मुझेगे में लोब किनमी समया तिक रखेव cm2 जब परी लाडली लिंग नछी परी में नटी परी लाडली टो क्या कराई दू, क्या कराई कि वेदा, कनद, मुझे माहप कर दे, वेदा कि वेदा रहाई प्रीख वेदा कि वेदा कि दाधी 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 आप रुक क्यों गई उसके बाद क्या हुआ दाधी डाधी दाधी आप कहानी नहीं सुनाएंगी उसके बात क्या हुआ बताईए तो सही कहानी सुनाइए ना दादी मा वेदा मेरी बात को मानो तुम यहां से बाहर जाओ वो लोग कहीं भी होंगे मैं उन्हें ढून लोगा पहले मेरी बेटी कनक को बाहरा में दो बाकी उसके बाद देखेंगे क्या पढ़ रहे हो नीला कुछ नहीं दादी मुझे दो किताब लाओ मैं पढ़ती हूं ठीक है कि अभी आफ मैंदार भीकों नहीं हुआ काटते देखा उनको गुस्से में लड़ते देखा लेकिन मैंने आज तक बाद बेटी को लड़ते हुए नहीं देखा जो भी उसके सामने लड़ने के लिए खड़ा हुआ उसको एक के बाद एक काटता गया उनकी आखों में प्रतिशूत का च्वाला था वो मैं जीते जी भूल नहीं पाऊंगी कौन है मरने से पहले गिरी साहब ने कहा था मुझे माफ कर दो वेदा आप हरिष्टा बन कर आए हमें बहुत मदद मिली यह लीजिए जोरत नहीं है भगवान आपका भला करे रतना परी हां परी मैं चेन कर दुई वाह कर दक आपको पुष्पा चलो चलते हैं जाली मैं चलती हूँ देखो बेटा अगर सूरज धलने से पहले हम लोग घर नहीं पहुंचे तो वेदा वहां हंगामा कर देगा रे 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 क्यों चिला रही हो यहीं तो है वो पुष्पा यहान था आगए अब तू यहीं रहे हम दोनों जिन्दगी की नई शुवात करेंगे जब आंसमाल के बात कर दूसरे की पत्नी के साथ ऐसी बात करता है शरम नहीं आती ए वीरा शादी शुदा लड़की से वह इस तरह बात करता है यह पुष्पा तू उसके साथ मजबूरी में जिन्दगी जी रही है मुझे सब कुछ पता है मैं अपने पसंद की जिन्दगी जी रही हूं मैं अपनी पती से बहुत प्यार करती हूं उसको अपने दिल में रख के उसके पूजा करती हूं मेरे और मेरे पती की प्यार की निशानी मेरे पेट में पल रहा ह हाँ सही में हाँ पुष्पा ये सच है क्या ये बहुत बड़ी खुश्कवरी है हाँ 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 अरे संकरी वहां मेरी पत्मी दर्द से तड़प रहिया और तू यहां पर है जाकर देख उसे अरे तो हमेशा उससे डाट भी क्यों है कि मैं किसा के प्रसाब पीडा को देख नहीं सकती सिर्द मेरा सर चक्राण्य लगता है सास भूलने लग जाती है ऐसा लगते कि मैं मर जाओंगी लेकिन मैं और जीना चाहती हूँ इसलिए तो मैं ने शादी नहीं की क्योंकि ये प्रसा पेड़ा मैं सहह नहीं पाती हूँ नेन यह बात किसी से कहना मत नहीं तो लोग मज़ाग उड़ाएंगे मैं जीना चाहती हूं बहुत जीना चाहती हूं बहुत जीना चाहती कुछ छोन यह संकरी लड़का है यह यह लड़की है बम में है से बच्पन से मैंने तेरी देख्भाल की है यह vidéos भी तेरी ब्हों आप तेरी जीने का सहरा होगी है जैसे मुझे तु सब बातें बताता है तु अपनी बातें उसे बताबारि मुझे भी या कि लगता है जंकरी संकरी? कि संकरी कि अचमा नशानकरी संकरी सिम्ट कि नबंबी जिनी मुझे लंबी जिनी की जीनी है फिर भी तुन्हें मुझे छोड़ दिया है यह गलत है तू मुझे ऐसे चोड़ के नहीं जा सकती है ुट जा संकरी ओँजा nt बेटी पएदा है ये लेदा झाल झाल उसकी पत्नी हमेशा गुस्से में रहती है और उसकी एक-ार साल की बेटी भी है जिसका नाम पूर्वी है चार साल पहले उसको कमर के नीचे लकवा मार गया जिसके कारण उसके दोनों पैर काम नहीं करते और वो अपाहिज हो गया वेदा तुम उसकालिये को मत छोड़ना जदी से चलो ना वो बहुत खुश होंगे तुम्हें देखकर अरे यहां पर हो क्या मुझे तो लगा था कि तुम्हारे जो रिष्टदार है ना तुम्हारी संपत्ती हडपने का इंतजार कर रहे हैं मुझे तो आज पता चला कि तुम्हारे परिवार में अच्छे लोग भी हैं योची हाली में तुम्हारे पूर्वजो का पाच एकर जमीन है सुना है वो जमीन बिखने वाली है बस शुक्रवार को जाकर वहां हमें इजाज़त देनी है और हमें पैसे भी मिल जाएंगे तुस्से किस ने कहा वो आधर्निया इंसान वहारी है आपके रिष्टेदार वेदा करनक वेदा शर्माइए मत पेट भर के खाना खाईए आज के दुनिया में आप जैसे कहां मिलते हैं आज कल तो लोग ऐसे हो गए हैं कि किसकी संपत्ती हडपलिया वही सोचते रहते हैं और एक आप लोग हमें ढूंदे यहां अरे पत्थर जब कोई अच्छा करने के लिए निकलता है तो उसे इस तरह टोका नहीं करते हो सकता है कि यह भागेशाली पत्थर हो शायद इसी की वज़े से यह लोग यहां पर पहुंच पाए हो चलो अब इसे बैक अंदर रख दो हां आप दोनों रात को यहीं रुख जाईए सुबह होते ही आप लोग निकल जाईएगा हाँ ठीक है हाँ हाँ भार्थी यह लोग कहां गए अरे सुबह होते ही वो दोनों यहां से निकलते हैं कुछ की यह लोग कहीं नहीं जाएंगे वूर्वी वो भार्थी अपनी बेटी कहां है अरे वह बाहर खेल रही होगी पुर्वी पुर्वी तो कहीं नहीं देख रही है भगवान यह सब होगा यह मुझे लिए भटा था यह घाले हो तो किसी को भी नहीं छोड़ेंगे हमें हमारी को भी माहर डालेंगे क्या उनके साथ हमने बता हूं तुम लोगों ने कोई गलती नहीं किये गलती तो मैंने किये कि दूंए दूंभी हैं आएक है है कि अधिक सब्सक्राइब कि मां एक है अधिक कि पिताजी अहां देखिये मैं हम रोज लाई हूं कि योओं रही हो मां पिता जी आप क्योओ रहें कमर में दर्थ हो रहा गया मां मुझे यह दीदी बहुत पशंद है और जानते हैं यह चाचा जी भी बहुत अच्छे起 पिता जी दीदी से मैं बोल रही थी कि अभी तक पिता जी ने मुझे अपने पीट पर नहीं गुमाया तो उन्होंने ये सुनकर अपने पीट पर बिठा लिया और खेट से घर तक ले आई और मुझे बहुत मसाया एजी आपने सुना हमारी बेटी उन्हें चाजा कह रही है कि kendra Whoa यह पिता जी ह्या आप क्यों रूर रहा है एतोजी कॉत लुगा वो यह से जैने ह Be पिर्दाजी झाल, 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 झाल! झाल, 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 झा पत्थर, मेडम, यह वई हैं, बाप बेटी, बाप बेटी, महमान बनकर आये थे, उन्होंने किसी जायदाद में उसे हिस्सा देने की बात कही थी, और हमारे कालिया को अपने आप आग लगाने के लिए तयार कर लिया, और जाने के पहले उस लड़की ने हमारे कालिया के सीने पर पत्थर रखा था मैडम पत्थर रखा था आखिर में तुम आ ही गए लाओ अंदर तुम अपना ठीक से खयाल रखना चैलो रे राहक है मैंने मना किया था कि आज किसी को ना भेजे फिर भी भेज दिया मेरा मन नहीं है किसी और के पास चले जाओ तुम से बात कर रही हूं निकलो यहां से तुम्हें समझ नहीं आ रहे है क्या इतना पनावतिया आदमी है रे जैसे पहर रखा लाइट भी चली गए इस कंजर और अउरत ने मुंबती भी कहां रखी है पता नहीं नहीं चलूगा तुम्हें मैं नहीं चलूगे उसे साढ़ आ पंदर कभी अपने जिन्दगी में घुलाटी मारना नहीं छोड़ता है वेदा ने उसे जिस केस में पकड़ा था छूटते ही बीरा फिर अपने रंग दिखाने लगा कुछ लोग मेले में गए थे और इसने चार घर लूट लिये गावाले कोड गए थे और हमसे साथ चलने के लिए कह रहे थे अगर हम गवाही देने चले जाते तो इसे फिर सजा हो जाती अब क्या बोलें अरे यह सब सिर्फ हमारी कलपना है जब तक लोगों की आत्मा पैसों स बिक रही है तब तक बीरा जैसे चोरों को सजा नहीं मिलेगी उपर वाले का नियाय सबसे बड़ा होता है यह दुनिया नियाय और धर्म से ही चल रही है सुनो तुम्हारा कहना सही है लेकिन हम खत्रा क्यों बोलने अगर पडोस के घर में आग लगी और तुम सोचोगी कि ह हमें क्या तो जल्दी ही तुम्हारा घर भी आग पकड़ लेगा तुमने सही कहा वेदा उस चोर को सजा मिलनी ही चाहिए आप लोगों का क्या ख्याल है ठीक है कल सुबास सब लोग निकलेंगे हम सब लोग बस से जाएंगे क्यों मुख्या जी सही कह रहा हूं ना जैसा वीरा तो वो है जो जलते हुए घर से चावल पकाता है तुम उससे क्यों दुश्मनी लेना चाहते हो अच्छे अच्छे गजरे की बात करनी चाहिए वो सब छोड़कर ये उस वीरा की बेज़ज़ती करने में लगी है इसकी आवकात मैं अच्छी तरह से जानती हूं उसका बात करके मेरा दिमाग खराब हो गया अच्छा आप कनक को लेके अंदर आओ चलो बेटी माँ रादी की बात पीधादी जब कमरे के अंदर आये थे तो आप उन्हें डराने के लिए अपने साथ कोईता लेकर आई थी क्या बोले दोना मुझे पी इतनी छोटे बच्ची को क अब पता चल जाएगा अब नहीं मिलने वाला कोट ने गुनेगार को पकड़ने का आदेश दिया था लेकिन पुलिस ने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई योर आउनर वीरा को अभीता करेस क्यों ने किया योर आउनर वीरा तड़ी पार हो गया संबन देने के लिए नमस्ते आपका नाम वेदा वो बोली वो वीरा गाउ में नए दूले की तरह गूमते रहता है यह आदमी उसे पकड़ नहीं पाया तो जूट बोल रहा है यह सब उस वीरा के दिये रिश्वत का कमाल है अब्जेक्शन योर ओनर गवाना होने से यह अपनी मन मानी कर रहे है हो बाई ऐसे लोगों को ना हम चीची करके भगाते हैं और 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 वेदा आप सिर्फ मुद्दे की बात कीजिए माफी चाहूंगा अगर वीरा को पकड़ के लाया तो आप उसे सजा देंगी बिलकुल दूली कानून की रक्षा से पुलिस की ही ड्यूटी नहीं है ब है यह कोई गाहों की पंचायत नहीं कोट है दिये हुए वक्त में गवा को लाना होगा ठीक है ठीक है थोड़ा सा सबर रखो ज्यादा टेंशन लोगे तो प्रेशर बढ़ जाएगा इनका ध्यान रखेगा जो बोल दिया तो यहां प्राइगा आम लोगों ने कोट को क्या समय रखा है कोट में हत्यार लाना जुर्म है क्या यह इन्हें नहीं बता ये रहोनर। लेकिन आपने यहने क्यू मारा मैडम मैडम यह लोगों ने मुझे इतना बीटा बहुत दर दो रहा है मुझे बचा ल मेडम कोट ये ओर्डर देती है कि बीरा का सरकारी अस्पताल में इलाज कराया जाए जिससे वो जल्दी से ठीक हो सके और वेदा को अपने अमानविय वैवार के लिए पचास रुपय जुर्माना भरना पड़े इसके साथ ही कोट वेदा को तीन दिन जेल की सजा सुनाती है जलो चलिए अवल्दार मेरा पती कहा है दर्वाजे पर खड़े रेके चिल्लाना बंद करो और अंदर आओ जब भगवान ही साथ ना दे तो कानून क्या कर लेगा मैंने तुम्हीं कितनी बार समझा लेकिन तुम सुधरोगे नहीं गाव में तुम्हें एक हो जो सुधारने चले हो तो ठीक है मुझसे मिलने आई हो या लड़ने आई हो मच्ची की खुश्बू तो बहुत ही अच्छ है देखे जाना तुम बात को बदलो मत तुमने कभी सोचा कि घर में चोटी बच्ची है उसका क्या होगा तुमने बेटी तुम्हारी मा मुझ पर चिला रही है इसका रिष्टेदार तो बाहरा आ गया ना अब मेरा क्या होगा अब प्रवचन मत दो समझ के तुमारे पिता क कि यह पसंद नहीं और उठा कर फेग दिया था लेकिन आज के दिन वही साड़ी पेहन कर आई अब बता चला ऐसा क्या अधिया जानते हैं आप बढ़िया तुम बहुत ही समझदार बच्ची हो वापस क्यों आई पिता जी पिता जी कर रही हो तुम्हें यह समझाने माला को जच रही है बहन यह बात भी बता दिया साब जी अंदर की बात बाहर बोलता है यह आदमी इसे क्या बोलू मैं मैं तुमसे सिर्फ मिलने आई हूं यह मस समझना कि तुमसे प्यार करती देखा मेरी बच्ची तुम्हारी माई साड़ी में एकदम बटर फ्लाइ लग रही है आते तो तुम खुब बना लेते हो चलो बेटी हम चलते हैं पीटाजी जल्दी वाफिस आना वो आएंगे तुम चलो आओंगा पुष्पा क्या है तुम्हारी शकल फिर से देखना था अंदर आ जाओ क्या अरे आ जाओ ना मेरी नजर लग गई घर जाके पहले नजर उतार आया बाई तुम्हारी बीवी तुम्हारे लिए खाना बना के लाई लेकिन तुम्हें दिये भी नहीं चली गई अरे रुको मैं उसको जानता हूं यह लो मेरी पीटाजी के कपड़े हैं यह ठीक है सुनिये साब अगर आपने एक भी निवाला खाया ना तो आपको अहां सुनिये और आप उनके लिए पाने रख दीजेगा जरूरत पड़ी तो मैं खुद उसे पानी पिला दूंगा अब तुम जाओ ना यह भग्मान और आप एक भी निवाला मत खाना तुम तो मेरे पेट में जब करके ही छोड़ोगी हां कुछ जादा ही प्यार करती है म मेरा पती जेल में है इसलिए मैं नहीं आपाँगी आप लोग जाओ कनक को भेज दो ना यह जगह नहीं रुकती है अगर आप इसे लेके गयना तो यह आप लोगों को बहुत तंग करेगी आप लोग जाओ अच्छा ठीक अपुश्पा तो अपनों ख्याल रखना अब तुम कहां जा रही हूं यह बटर फ्लाई पकड़ने जा रही हूं तुम्हारे पिटाजी ने सिखाया ना तुमको जल्दी या जाना दूर मत जाना जाना जीक है मां यह हालत किसने की तुम्हारी तुम्हें कुछ गलत किया था क्या मुझे किसी ने मारा नहीं है में गिर गया था क्या हुआ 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 है यह चुप रहे तो ही सभी है डॉक्टर इसे क्या हुआ इसे पेट में चाकू मारा गया है दो बार अभी एक खत्रे से बाहर है कुछ नहीं मेडम अपनी ग्राग के साथ जगड़ा किया होगा थोड़ा ज्यादा पैसा मांगा होगा दोनों का जगड़ा हुआ होगा और वो इसने घर उजड़ा है वो इसको दूआ देती होगी क्या उनकी बद्दूआ तो लगे की ना क्या हुआ था किसने किया यह डरो मत यह सरफ कल के हमले की बात नहीं है मैडम यह सब कुछ शुरू हुआ था आठ साल पहले क्या हुआ है छिए आओ वेदा मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था देखो डरले देखो महमान आ गए आ गया हमारा महमान ए देख क्या रहा है पानी डाल अब इस लाश को यहां से उठा कर ली जा अगर तुने पिछली बार की तरह इस लाश को फेक दिया तो यह कुत्तों का खाना हो जाएगा लेके जा इसे ए सुन केमपा लकडिया उठाकर लेकर आ मेरे पास देखो हमारे दो महमान आये हैं इसे देखकर डर रहा है यह मुझ से जबान लडा रहा था मैंने एक बार मारा उसे और वो मर गया तुम चिंदा मत करो तुम लोगों को ऐसे नहीं मारूंगी कुछ अलग सोचा है तुम दोनों इन्हें डूणते यह आयो यहां आखिर मेरे पती ने ऐसी क्या गलती कर दी है मैं मानती हूँ एक जमाने में छोटी मोटी चोरिया और लूट पाट करता था वैसे मेरे घर में भी चोरी करने आया था पर मेरे दिल को चुरा कर मज से शादी गर ली खै छोड़ो इन पुरानी बातों को अभी इसने सब को छोड़ दिया है और हम इस राज महल में राजा राजा रानी की तरह जी रहे हैं सुनो वेदा तुम्हारी कहानी क्या है बताओ अभी और कितने मुर्दो का धेर लगाओगे अभी हम बिल्कुल खाली बैठ हैं तुम अपने दुखी कहानी सुनाओ मैं तुम्हारी कहाने सुनकर जोर-जोर से रोऊंगी वैसे मेरे पती की गलती क्या है मैं अपना काम दंदा शोड के या मस्ती के लिए आया हूँ पर तु यहां दारी और चिकन के लिए रहा है तू कहीं पागल तो नहीं होगे आव मीरा आज मैं मेरे दुश्मन भेदा को मेरे बदले जेल में भेज दिया इसे लिए यहां खुशियां बना रहा है समझे तुम लोग एक लड़की लाने को बोला था तुम लोग सबर रखो आता ही होगा है ए वीरा तुम ने उस बेवकुक को क्यों बेजा लड़की को लाने गे लिए है वो कोई बेवकुक नहीं है समझा ना है है सुन यह रहा है है ए वीरा मैं ऐसी वैसी चीज नहीं लाया कमाल की चीज लाया हूं आओ जाने मन बाहर आओ कैसी लगी हां कमी ने कहीं के तुने तो एक आदमी का बोला था यहां तो चार-चार आदमी बैठे तुने मुझे सोच क्या रखा है हां वाई चिलाएगी कि इधर भी आएगी तु जो भी पैसे मांगेगी मैं दे दूंगा इधरा चाहे मुझे कितने भी हीरे जवारात से लाध क्यों ना दे मैं चार-चार आदमी के साथ सोने वाली औरत नहीं है ए चमेली धंदा करने वाली तुझे बहुत चर्वी चड़ी है चुप चैप इदर आजाने तुम लोग जबरदस्ति करेंगे भकवास मत कर इधारा साले कमीने कही के मैं बली का बक्रा हूं जो जबरदस्ति काटोगे अगर वाके ही तुम लोग मर्द हो और मा के चाती का दूद प्या है तो मुझे आके चूकर दिखाओ उससे जबान लडएगी अभी बताता हूं जुझे है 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 युट है लिए है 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 जाँच्कू घए टिता है, जाँच्क कर देख thinking क्यों होस्त और दामbles क्यों होंальном कर दो पूजा करते वक्त अपनी रक्षा के लिए भी पांगते हो और और औरत को अपने पैर की धूल समझते हो बोलता क्यों नहीं है तुम्हारी मर्दानगी पे धिकार है समझा मैं तुझे चोड़ूंगा नहीं याद रखना मैं तुझे देख लूगा देख लूगा तुम याद रखने किस पे हाथ उठाया है मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं तुझ साड़क्षाप औरत तुमने मुझ पे हाथ उठाया तुझे पता नहीं कि तुने क्या किया तुझे भुगतना पड़ेगा मुझे चाहिए वीरा किसी भी हाल में मुझे एक लड़की चाहिए चाहे जोभी कीमत देनी पड़े तुझे भूट कर वही मारूगा वही मारूगा याद रखना तू कि वीरा है अरे भाई यह तो बच्ची है रहे यह वो जानते हैं बच्ची पर हम नहीं जानते हैं कि अधाजी बेटी क्या हूँ अवेदा भाई मुझे लगा मेरी बेटी बुला रही है तुम अपनी बेटी से इतना प्यार जो करते हो तुम्हें तो हमेशा उसकी याद आती ही रहती है पता नहीं क्यों मेरा मन घबरा रहा है वैसो भी तुम सुबह शूटने ही वाले हो अ हुँ आपक है विताजी पताजी पताजी कि ठ primarily to come moves seráंवी भाबी टुम कहा ओए भाव भाभी बाहर आओ भाभी नेन्ट के वह दया नहीं क्या हो गिए भाभी डेखुड है भाभी कैसं आण इनक, इक्छा हुआ, बोलो क्या हुआ? बाबी, ओचारों ने बर्बाद का दिया, ये देखो बावी हाँ आई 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 आई, ये दम क्या किरूंदू, तुम कहा चरेगे दे ओटो, बेटी, कौन थी ओलो क्मा बोलो, बोलो क्छोबी दे, मैं उनको सिन्ना नहीं छोड़ोंगी, तुबसे पर उनका नाम बता ले, उट बेटा, उट, उट जा, तुबसे उनका नाम बता, मैं तेरे साथ मैं, मैं उनको छोड़ोंगी नहीं, तुछन मेरे साथ, आजा, के दिया, बावी मत जाओ, बावी तुम लोग हवस के पुझा रही हो, एक बोली भाली लड़की के जितगी बरबाद कर दी तुमने पुझपा, ये तेरी बेटी है क्या, वारे वा, इससे टाइम कहते है, उस दिन तुमने मेरी बहुत बेज़ती की थी ना, अभी तुमारी बेटी की इज़त लूटे, अब तेरी लूटेंगे, आजा, ए हराम के पिलों, तुम लोगों के अंदर से तुम्हारी मा का दूद और बोटी-बोटी करके तुम्हों को खिलाओंगी, अजा, आजा, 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 अजा, बस फुरा शब्र कर वेटा, मैं इन हरामियों को खत्प करके इनकी बोटी-बोटी करती हूं, भाग कहा रहे हो, इसी हाथ ने मेरी बेटी को चुआ ना, कहा दालोगी मैं छो नहीं, नहीं पुष्पा, पुष्पा मुझे बदमार, मुझे छोड़े, छोड़े पुष्पा, पुष्पा, पुष्पा कर भाग के जा रहा है हूं, रुक पुष्पा चोड़ दे मुझे चोड़ दे तुम जैसे पापियों को अगर छोड़ दिया तो बहुत से लड़कियों की जिन्दगी बरबाद हो जाएगी और बेली जैसी मां का दिल तड़ पेगा तुम लोगों को जिन्दा रहने का कोई हक नहीं तुम लोगों की सांसे भी आदे लड़कियों तक नहीं जानए चाहिए तुम लोगों के कुण से मैं अपनी बेटी को नहलाओं गिरे है कर ले अ ले कर दो कर दो कर दो where तो कर दो पह्मे भाटी जो वार जोर थ्टो वार आ, हुआ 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 हम कर दो कि क्या कर दिया इसको मार दिया यह दीना क्यि वित अगर किसी को पता चल गया तो हमारा क्या होगा यार यह वीरा यह बच्ची अभी तक मरी नहीं जिन्दा है कि पुष्पा कि पुष्पा कि कि किसी को पता नहीं चलना चाहिए किसे हमने मारा है कि यह विला यकीन नहीं होता तुने अपने ही भांजी का कतल कर दिया साब जी आप मजे बचा लो साब जी देखो मना मत करना साब जी साब जी एक और गलती हो गई हम लोगों से हम तुम्हें पैसे भी ज्यादा देख्या कि अब बहुत बड़ी कलती कर दी है तुम लोगोंने पैसे भी ज्यादा देंके ना ऐसा क्या तो जल्दी ही यह केस हत्म करता हूं कि अर्दी है यह मेँ जी हम आजीज की बड़ से ना के फित्क म sé just पेले हो keluar में भी क poor तुममे 중 की साब तुमतम की लोगार मानिक तुमतम, कैन मुमतम जील concerned वफारा में यहां और पहां जीं अफ़ारा में जील एैंगा시 Maar खदाम हुमतम खाम एई पार से दम्सानिaltra स्षी ज और लिंगन चाहर भेवाहर वीजन पुर्णाथ पुर्णाव मैं झालो पुर्णाव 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 हुआ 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 है है हुआ है है तेया मेरी बेटी का है कर ना कर हुआ हुआ है यह कोई प्री प्लैंड मर्डर नहीं है यह अचानक हुआ एक वाक्या है जिसे सब ने देखा और इस वाक्य की सच्चाई को बताने के लिए हमारे पास इस कोट में यह गवावी मौजूद है तो चलो उस रात की सारी कहानी जच साब के सामने सच सच बताओ तुम्हें डरने की ज़रूर नहीं पुष्पा और मैं दोनों एक ही गाओं के हैं बहुत समय से हम दोनों का चक्कर चल रहा था और उसकी शादी होने के बाद मुझे पता लगा कि वेदा एक नंबर का गुंडा है तो मैंने डर के मारे उससे बात करना बंद कर दिया थोड़ा सबर रखिए उसे पूरा सच तो भूलने दीजिए अप्जेक्शन ओवरूल अपनी बात पूरी करो कल पुष्पा ने मुझ बार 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 एक ही बात करने लगी पिताजी को बता दूंगी उसके बाद पुष्पा ने चुले के उपर सलिया गरम करना शुरू किया उसे डराने के लिए ताकि वो अपना मुझ ना खोले तभी इस बच्ची ने कोहता हाथ में उठा के पुष्पा की गर्दन पे जोर स के वार किया वो वार इतना तेज था कि पुष्पा सहन नहीं कर पाई और वो लड़कडाते हुए उस चुले पर गिरके जल गई इससे पहले कि मैं पुष्पा को आग से बचा पाता उसकी बेटी के तेज वार से ही उसकी जान चली गई थी इस बच्ची की भी कोई गलती नहीं है और नहीं मेरी कोई गलती है मैडम जी आप मुझे उस वेदा से बचा लीजे मैडम जी अब्जेक्शन और मेरे काबिल दोस्त इस केस को दूसरी तरफ लेकर जा रहे हैं उस दिन कुछ और ही हुआ था पुष्पा का बेरहमी से कतल कर के इस बच्ची के साब गैंग रेप किया गया इस चोटी सी बच्ची का क्या कोई बलातकर कर सकता है माडम बीरा और उसके दोस्तों ने किया था इस केस के इन्वेस्टीगेटिंग ओफिसर मिस्टर रुद्र भी हाँ है आप इनसे पूछ सकती है यह जो कह रहा है वो सच कह रहा है मैंने पर्सनली इस केस को इन्वेस्टीगेट किया है सर पर गहरी चोट और ज्यादा खून बह जाने से उसकी वहीं मौत हो गई यह रहानर इस केस की सचाई जानने के लिए बच्ची का मेडिकल एक्जामिनेशन करवाना होगा बिल्कुल कीजिए इन्वेस्टीगेशिए चलने दीजिए मुझरिम को सजा मिलने ही चाहिए मैडम अपनी ही मा का कतल करना बच्ची कितने गुस्ट से भरी होगी ना जाने इसने कितने दुख सहे होंगे। पुष्पा जैसी बुरी माह हो और वेदा जैसा गयार जिमेदार बाप तो किसी भी बच्चे की जिंदगी नर्क बन जाएगी। इस केस के खत्म होने तक इस बच्ची को जुडिशल कस्टडी में रखा जाए तो मुझे लगता है कि इससे बच्ची की सुरक्षा भी होगी। दोनों पक्षों की तरफ से दलीले सुने के बाद कनक की साथ बलातकार हुआ या नहीं ये साबित करने के लिए कोट पुलिस की देख रेक में जल्दी से जाच करने की सक्त हिदायत देती है और अगले सुनवाई तक कनक को बालग्रे में रखने की हिदायत देती है। साथ ही इस केस की सुनवाई से पहले सारे एविडेंस इकटा करने की पुलिस को हिदायत देती है। दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने की बाद कोट इस नतीजे पे पहुँची है कि कनक के साथ कोई बलातकार नहीं हुआ है। बलकि सारी सबूत यही कह रहे हैं कि इस चोटी सी बच्ची ने अपनी मा पुष्पा का खून किया है। इसलिए बाली घौने तक कनक को बालसुदार ग्रिया में रखा जाएगा। दे कोट इड्जून्ट। इसके पिता ने कोट के सामने बहुत ही हंगामा की और पुलिस को भी चाकू मारा। वो एक नंबर का गुंडा है। सच में। इसा हुआ था क्या? दस साल पहले होई कहानी को वापस याद करके इधर उधर जवान लड़की को लेकर बदला लेना चाहते हो कैसे पिता हो। अरे तुम्हारी बेटी बड़ी हो गई है। किसी बेवकूफ लड़के से इसकी शादी करके अपने जिम्मदारी निभाओ। रात में खाई थाली को धोकर उसी थाली में खाते हैं न? ऐसा ही समझ लो, अरे वासना का हिसाब नहीं होता। मेरी बात सुनो, और 10-20 सालों में ये दुनिया और जादा बिगड़ जाएगी। और तुम मेरी बात सुनो, हर दिन, हर घंटा, हर मिनट किसी न किसी लड़की का बलतकार होता रहेगा। अब हर लड़की हथियार लेकर सब को मारूंगी, मारूंगी बोलकर खड़ी तो नहीं हो सकती न? इसलिए औरतों को समझाता करके आगे बढ़ जाना चाहिए। अब और क्या बोलू? कनक, ये जो औरत है, ये कुल की कलंक है। चाहे कुछ भी हो जाए, इसे छोड़ना मत, इस औरत को मार डालो। ठीक है, पिताजी, तुम मुझे मार डालोगी। लड़की के मर्जी के बिना अगर उसे किसी ने भी होत लगाया तो उसका भी मैं यही हाल करूंगी। काड़ दूंगी उसे भी मैं। अगर किसी ने, तो मारी बेहन को छुआ तो तुम्हे बहुत बुरा लगता है। लेकिन तुम लोग वही काम हमारे साथ करते हो। आज उन लोगों को खत्म करके ही रहूगी। शुआ डाजय पर चुआ पर लुडूदी पेफारत खंडे भारत वरस्टता है वे दा हैं रोही बचके रहना आगया है अब तो वेधा ङुष्ठ बंच ताHNूबंच पिल्चा देगा अब तो वेधा तुम्हें पश्चे रहना हैं बेदा है दो ही बच्च के रहना आगया है अब तो बेदा हुष्ट बंच तन्नू बंच पुर्चा बेगा अब तो बेदा बच्के रहना कि क्यां लिघा आगराए कुछ को ब्रेख रहरे शॉर्चंड़ क्या ऱे रहना। नन्नी परी लाड़ी नन्नी परी लाड़ी नन्नी परी लाड़ी वर्ष्ट का है वेदा साहिं रोगी बच्के रहना काया है हम्सोरी रुष्ट वंच सब्रू वंच मेटा देगा अब दो वेदा मच्के रहना दूरी रहना यह है काया मैटम, प्लीज रोके मैटम आप रोकती क्यों नहीं मैटम मुझे माफ कर देवेदा, उससे भूलो गई थी, मुझे माफ कर देवेदा तुझे माफ कर दूँ, बेटी जब पैदा होती है तो बाप उसे सीने से लगाकर प्यार से अपनी जान से भी ज्यादा चाहता है और ऐसी बेटी के साथ, तुम जैसे नीच लोगों ने जबरदस्ती किया और कहते हो कि माफ कर दूँ बलात कार करने पर पांच या दस साल की सजा होगी, उसके बाद तुम लोग वापस बाहर आ जाओगे उस लड़की का क्या, उसके परिवार का क्या, जिनकी कोई गलती नहीं, उन्हें नर्क भोगना पड़ता है और कहते हो कि माफ कर दूँ, जो लड़की बस खुशी-खुशी जीना चाहती है, तुम उसकी जिन्दगी को तबाह कर देते हो और कहते हो कि माफ कर दूँ, लड़की होना अभिशाप है क्या, गुना है, जिन्दगी भर नफरत होती है मर्दों से और कहते हो माफ कर दूँ, तुम जैसे घटिया लोग औरतों को कुछ नहीं समझते, अपनी इच्छा पूरी करने के लिए तुम किसी भी हद तक गिर जाते हो, सिर्फ बलातकारी ही नहीं, अगर लड़की को बुरी नजर से देखे भी, तो ऐसे आदमी के टुकडे टुकडे क वेदा, मैंने तुम्हें अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं किया, यह जानते हो, लॉयर गिर्जा जब मुझसे मिलने आई थी, तब मुझे सच्चाई का पता चला, मैं एक पोलिस ओफिसर हूँ और तुम्हें अरेस्ट करके जेल में डालना मेरे लिए बड़ी बात नहीं है, लेकिन मैंने एक लड़की की तरह सोचा, मेरी आत्मा नहीं मानी इसलिए, तुम्हारी बेटी को उन्हें मारने दिया और मैं इंतजार करती रही, यह सब होने के बाद तो तुम जैसे पत्थर दिल इंसान को खुश होना चाहिए, अब तो तुम्हें भी, अपने इस पत्थ देकर आओ, हाँ, ठीक है मेडम, क्या हुआ था परी बोलो, मैं चीजे छोड़ूगा नहीं, याद रखना मैं तुझे देख लूगा, देख लूगा, तुम याद रखने किस पे हांच उठाया है, मुझे लगा था ये पागल कुत्ते मेरे पीछे आएंगे, तो मैं वहीं पर गन्ने के खेत में छुप गई, काफी देर तक इंतजार किया, लेकिन वो लोग नहीं आए, जब मैं खेत से बाहर आई, तो देखा कि… और राक्षस कडिके, मैं नहीं मिली तो बच्ची के साथ, हेई! वेदा, अभी खतम नहीं हुआ है, अभी और भी बहुत कुछ बाकी है, जा उसे लेकर आओ, हाँ तुम्हारे साथ रहकर दुखा दिया इस धोके बाजने, परी जब जब तुम्हारे पास आने की कोशिश की तब तब ये रोकता रहा, इसने इसे मारने की कोशिश की पर ये काम्याब नहीं हुआ, तुम दोनों जिन्दा रहो, परी के जरिये सच्चा ही जाहिर हो जाती, इ नाकि वो तुम्हें मार सके, चल अब जल्दी बोल। रुखो, रुखो, क्या देरें तुम लोग? अरे तादल कुटो, तुम लोगों ने छोटी बच्ची की जिंदगी फर्मास कर दी। कनक, कनक, अरे अरे, कनक को वर्वात कर दिया तुम लोगों ने, कनक, कनक, उठो कनक, उठो कनक, उठो आये… हवस के पुजारी कहीं के? वो छोटी सी बच्ची है। जहसे लोग तो साडी में लिपके हुए, कुट्पे को भी नहीं छोड़ोगे। वो आदमी मा बहन का रिष्टा नहीं समझता, वो आदमी मर्द नहीं कहलाता, वो राक्षस कहलाता है। तेरी तो… जए हरे। रहता हुआ्प। कि यह एंपूद। झाल एखिव वखज़ बाओ। हाँ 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 जब उस दिन मैंने इन दोनों को देखा तब मुझे पहली बार यह ऐसास हुआ कि इंसानियत फर्ज से बड़ी हो दिये आठ साल की कनक ने अपनी मा को तड़प कर मरते देखा फिर अपने बाप से पिछड़ गई और बिना जुर्म के सजा भी बुकती उसका पूरा बच्पन जेल में बीता वो तरी नहीं बलकि छूटने के बाद उसने किसी को भी नहीं बख्षा कर दो दो चूरा बच्ति बलल्व कर दो धनी में, भा नहीं बाद. सरफगो, सराप, सराप्ण मार्ण सराप्ण, सराप्ण, सरा इंख विले weगविलाव विले एढिदे-पेटी के दात्व सब्दी आप्टी मोगवार में दो ठीजलर के में नियिक आतर प्लादिकार हुआ मेरी मेंटी के साथ तुमने जो किया तुम्हे कभी सुखी नहीं रहोगे पेड़ी के रहा है माफी नहीं कहा मिलेंगे बोलो